खेलते वक्त जैसे ही बादल की गरत सुनाई दे एक रूसरे से दूरी बनाते हुए ऐसे हाथ कान पर रखना है और पेरों को यूं मिलाते हुए उकडू पेंट जाना है ताकि तेजवाद से कान बच सके और जमीन पर इसे बैठने से बिजली गिरने का ख़त्रा कम हो सके ए बाउजी, बाउजी, यह बच्चे हमारी नकल काहें कर रहे हैं? यह नकल नहीं है, बिजली जब बहुत करीब होती है तो यह उससे बचने का तरीका है, अब तुम सर मत खाओ, दर्बे के तरह भागो जब भी बादल की गरच सुनाई दे और आसपास कोई मजबूत छट वाली जगह न दिखाई दे तो तुरंत कान पर हाथ रख कर और एडियों को जोड़ कर बैठ जाएं और ध्यान रखें, एडियां जुड़ी हुई हों, बिजली का खत्रा, उंचे पेड, बिजली के जबों, तारों और पानी में ज्यादा होता है, इसलिए इन सबसे दूर रहें, तैयारी में ही समझदारी रहें